श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। बोलिए शंकर भगवान की जय। shravan maas mahatmy के तीसवें अध्याय की कथा प्रारंभ करते हुए शंकर भगवान कहते हैं, हे सनत कुमारो, मैंने आपसे श्रावण मास का कुछ कुछ महात्म्य कहा है। इसके संपूर्ण महात्म्य का वर्णन सैकड़ों वर्षों में भी नहीं हो सकता है। मेरी इस कल्याणी प्रिया सती ने दक्ष के यज्ञ में अपना शरीर दग्ध करके पुनः हिमालय की पुत्री के रूप में जन्म लिया। श्रावण मास में व्रत करने के कारण यह मुझे पुनः प्राप्त हुई, इसलिए श्रावण मुझे प्रिय है। यह मास न अधिक शीतल होता है, न ही अधिक उष्ण गर्मी वाला होता है। राजा को चाहिए कि श्रावण मास में स्रोताग्नि से निर्मित श्वेत भस्म से अपने संपूर्ण शरीर को उद्बोधित करके जल से आद्रा भस्म के द्वारा मस्तक, वक्षस्थल, नाभि, दोनों बाहु, दोनों कोहनी अथवा कलाई, कंठ, सर और पीठ, इन बारह स्थानों में त्रिपुंड धारण करे। मानस्तो केत नये मान आयुख मानो गौकुमानो स्वे कुरीरिकः मानो वीरनुद्रभाविनो वा धीरी अभिगवंतः सातमित्वा हवामहे अथवा सद्यो जातं प्रपद्यामि सद्यो जाताय वै नमो नमः अथवा षडाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय से भस्म के द्वारा शरीर को सुशोभित करें और शरीर में एक सौ आठ रुद्राक्ष धारण करें। कंठ में बत्तीस रुद्राक्ष, सर पर दोनों कानों में बारह, दोनों हाथों में चौबीस, दोनों भुजाओं में आठ आठ, ललाट पर एक और शिखा के अग्रभाग में एक रुद्राक्ष धारण करे। इस प्रकार से करके मेरा पूजन कर पंचाक्षर मंत्र का जाप करे। हे सनत कुमारो, श्रावण मास में जो ऐसा करता है वह मेरा ही स्वरूप है, इसमें संदेह नहीं है। इस मास को मेरा अत्यंत प्रिय जानकर केशव की तथा मेरी पूजा करनी चाहिए। इस मास में मेरी अत्यंत प्रिय तिथि कृष्ण जन्माष्टमी। भारत के पश्चिमी प्रदेशों में युगादि तिथि के अनुसार मास का नामकरण होता है, अतः श्रावण कृष्ण पक्ष की अष्टमी को भाद्रपद अष्टमी समझना चाहिए। उस दिन भगवान श्री हरि देवकी के गर्भ से उत्पन्न हुए थे। हे सनत कुमारों, यह मैंने आपको संक्षेप में बताया है। अब आप और कथा सुनना चाहते हैं। सनत कुमार बोले, हे पार्वती पते, आपने श्रावण मास का जो जो कृत्य कहा उन्हें सुनकर आनंद सागर में निमग्न रहने के कारण और उनका वर्णन विस्तृत होने के कारण व्यवस्थित रूप से स्मृति नहीं आ पाई है। अतः हे नाथ, आप क्रम से सबको यथार्थ रूप से बतलाइए। सावधानी से सुनकर मैं भक्तिपूर्वक उन्हें धारण करूंगा। ईश्वर बोले, हे सनत कुमारो, श्रावण मास की शुभ अनुक्रमण शुभ अनुक्रमणिका का आप सावधान होकर के सुनिए। सर्वप्रथम सौनक का प्रश्न, तत्पश्चात सूत जी का उत्तर। श्रोता के गुण, आपके प्रश्न श्रावण की व्युत्पत्ति, उसकी स्थिति पुनः मुनि आपने विस्तृत प्रश्न करके बाद नाम कथन सहित आपके द्वारा की गई मेरी स्तुति, फिर क्रम से उपदेश पूर्वक मेरा उत्तर, पुनः आपका विशेष प्रश्न, उसके बाद नक्त वक्त की विधि, रुद्राभिषेक कथन, इसके बाद लक्ष्य पूजा विधि, दीपदान, फिर और किसी प्रिय वस्तु का परित्याग, पुनः अभिषेक करने तथा पंचामृत ग्रहण करने से प्राप्त होने वाला फल, उसके बाद पृथ्वी पर शयन करने तथा मौन व्रत धारण करने का फल, तत्पश्चात मासोपवास में धारणा पारणा की विधि करके इसके बाद सोमाख्यान में लक्ष्य रुद्रवर्ती विधि, पुनः कोटि लिंग विधान, इसके बाद अदोदन नामक व्रत कहा गया है। इस व्रत में हविष्यान्न ग्रहण, पत्तल पर भोजन करना, साग त्याग, भूमि पर शयन, प्रातः स्नान और दम तथा सम का वर्णन। इसके बाद स्फटिक आदि लिंगों में पूजा, जप का फल, उसके बाद प्रदक्षिणा, नमस्कार, वेद परायण, पुरुषोक्त की विधि, उसके बाद यज्ञ की विधि, रवि सोम मंगल के व्रत का विस्तार पूर्वक वर्णन, पुनः बुद्ध गुरु का व्रत, इसके बाद शुक्रवार के दिन जीवंतिका का व्रत, पुनः शनिवार को नृसिंह शनि वायु और अस्वस्थ का पूजन, ये सब किए गए हैं। उसके बाद रोटक व्रत का महात्म्य, औटुम्बर व्रत, स्वर्ण गौरी व्रत, दुर्गा गणपति व्रत, पंचमी तिथि में नाग देवता षष्ठी तिथि के सुपोदन व्रत, इसके बाद शीतला सप्तमी नामक व्रत, देवी का पवित्रारोपण, इसके बाद दुर्गा कुमारी की पूजा, आशा व्रत, इसके बाद दोनों एकादशियों का व्रत, पुनः श्री हरि का पवित्रारोपण, पुनः एक द्वादशी त्रयोदशी तिथि को कामदेव की पूजा, इसके बाद शिव जी का पवित्र धारण, पुनः उपाकर्म उत्सर्जन तथा श्रवण कर्म इसका वर्णन किया गया है। उसके बाद सर्पबलि, हयग्रीव जन्मोत्सव, सभादीप, रक्षाबंधन, संकटनाशन व्रत, कृष्ण जन्माष्टमी व्रत तथा उसकी कथा, पिठोर नामक व्रत, पोला नामक वृष व्रत, कुश ग्रहण, नदियों का रजोधर्म, सिंह संक्रांति में गोप्रसव होने पर उसकी शांति, कर्क सिंह संक्रमण काल में तथा श्रावण मास में दान स्नान महात्म्य महात्म्य श्रवण के बाद वाकच पूजा, इसके बाद अगस्त अर्घ विधि, फिर कर्मों तथा व्रतों के काल का निर्णय बताया गया है। जो श्रावण मास के महात्म्य का पाठ करता है उसका अथवा इसका श्रवण करता है, वह इस मास में किए गए व्रतों का फल प्राप्त करता है। हे सनत कुमारों, आप इस शुभ अनुक्रम को अपने हृदय में धारण कीजिए। जो इस अध्याय को तथा श्रावण मास के महात्म्य को सुनता है वह उस फल को प्राप्त करता है जो फल सभी व्रतों का होता है। हे विप्रे, अधिक कहने से क्या लाभ है? श्रावण मास में जो विधान किया गया है उसमें से किसी एक व्रत का भी करने वाला मुझे प्रिय है। सूत जी बोले, हे शौनक जी, शिवजी के अमृत में इस उत्तम वचन को अपने कर्णपुट में पान करके सनत कुमार आनंद हुए और कृतकृत्य हो गए। श्रावण मास की स्तुति करते हुए तथा हृदय में शिवजी का स्मरण करते हुए वे देवर्षि श्रेष्ठ सनत कुमार शंकर जी से आज्ञा लेकर चल गए। जिस किसी के समक्ष इस अत्यंत श्रेष्ठ रहस्य को प्रकाशित नहीं करना चाहिए, हे प्रभु, आपकी योग्यता देखकर ही मैंने इसे आपसे कहा है। बोलिए शंकर भगवान की जय। श्रावण मास महात्म्य के तीसवें अध्याय की कथा समाप्त हुई।